एक्सरसाइज 5.2 का क्वेश्चन नंबर 17 है मेरे पास। इसमें कह रहा है find the twentieth term from the last term of AP three eight thirteen dot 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 two fifty three. मतलब इसमें ये जो एपी दिया हुआ है, ये जो एपी दिया हुआ है, इसके लास्ट टर्म से, मतलब इधर से बीसवां टर्म हमें बताना है, उल्टे से, उल्टा तरफ से, मतलब इधर से ये, ये आपका स्टार्टिंग तो ए का वैल्यू ये है, लेकिन इसमें ए का वैल्यू ये होगा और इधर से लास्ट टर्म से आपको जो है बीसवां टर्म बताना है, इधर से नहीं इधर से, ठीक है। तो ये भी बहुत ही इजी क्वेश्चन है। देखो आपका जो ये एपी दिया हुआ है ना, एपी, तो इसका इन्वर्स कर दोगे, है ना, तो लिख देता हूं मैं इनवर्स ऑफ गिवन एपी, जो दिया हुआ एपी है उसका मैं इन्वर्स करता हूं। तो देखो सबसे पहले जो पहला टर्म है 253, तो एपी क्या हो जाएगा आपका, एपी हो जाएगा 253, ठीक है। अब देखो ये 253 हो जाएगा, तो इसका नेक्स्ट टर्म क्या होगा, मुझे एक टर्म और लिखना पड़ेगा, बस एक टर्म और। कैसे होगा, देखो यहाँ पर क्या है, 3 और 5 है, 3 और 5 में कितने का डिफरेंस है, 8 का। तो मैं उल्टा आ रहा हूँ ना, तो इसमें से 5 माइनस करा है तब 3 आया है, है ना। देखो यहाँ पर 13 है तो 13 में से 5 माइनस करा तो 8 आया, 8 में से 5 माइनस करा तो 3 आया। उसी तरीके से 253 में से 5 माइनस करूंगा तो वो ये वाला टर्म होगा, है ना। तो 253 में से मैं अगर 5 माइनस कर दूंगा तो कितना आ जाएगा, 248 हो जाएगा। उसके बाद 248 में से अगर मैं 5 माइनस करूं तो कितना आएगा, 243, यही होगा, है ना। डॉट डॉट डॉट, हमें ज़्यादा टर्म की जरूरत नहीं है, उसका लिख दो आप 13, 8 और 3। देखो उल्टा कर दिया ना मैंने, इसे इन्वर्स कर दिया ना। देखो इसमें कह रहा है जो इसका बीसवां टर्म, बीसवां पद ज्ञात करो, लेकिन उल्टा से, मतलब पीछे की तरफ से, इधर से आप इसका बीसवां टर्म ज्ञात करो, बीसवां पद ज्ञात करो। तो मैंने क्या करा, सबसे पहले इस एपी को इन्वर्स कर दिया, एपी को मैंने उल्टा लिख दिया ताकि ये इजीली सॉल्व हो जाएगा। अब देखो यहाँ से ए का वैल्यू आपका 253 आ गया, ठीक है, और डी का वैल्यू आपका माइनस फाइव आ जाएगा, क्योंकि 248 में से देखो, अ, 248 में से आप अगर 253 को अगर माइनस करते हो तो ये छोटे में से बड़े को माइनस कर रहा हूँ, तो इसलिए यहाँ पर माइनस फाइव आ जाएगा, ठीक है। तो डी का वैल्यू माइनस फाइव आ गया। इसमें ए एन का वैल्यू क्या होगा, ये लास्ट टर्म है ना 3, तो लास्ट टर्म आपका 3 है, ए एन का वैल्यू 3 आ गया, ठीक है। अब आपको क्या करना है, <clears throat> देखो इसमें आपको, अ, ए एन का भी वैल्यू 3 है, तो इसमें देखो आप इसे डायरेक्ट बना सकते हो। कैसे, क्योंकि आपका बीसवां टर्म आपसे पूछ रहा है तो आप इसे डायरेक्ट बना लो। कैसे, देखो मैंने यहाँ पर लिख दिया ए ट्वेंटी, तो ए ट्वेंटी इक्वल क्या होता है, ए प्लस नाइनटीन डी होता है ना, ए प्लस नाइनटीन डी होता है। तो आप डायरेक्ट, आपके पास ए का भी वैल्यू है, डी का भी वैल्यू है, आप डायरेक्ट इसमें पुट करके इजीली सॉल्व कर सकते हो, है ना। तो इसमें तो अब कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, आप इसे पुट कर दो। ए का वैल्यू क्या है 253, अब प्लस 19 और इंटू डी का वैल्यू क्या है माइनस फाइव, है ना। तो ये क्या हो जाएगा 253, और ये देखो प्लस और माइनस, यहाँ पर माइनस है तो प्लस माइनस ये माइनस हो जाएगा, ठीक है। और नाइनटीन फाइव जा नाइन्टी फाइव होता है, है ना, यहाँ पर आप 95 लिख दोगे। अब इन दोनों को माइनस कर देता हूं मैं, कितना आ जाएगा, है ना, यहाँ पर माइनस कर लो आप, 253 में 95 को अगर माइनस करोगे तो यहाँ पर 13 में से 5 जाएगा तो 8, और, और यहाँ पर 4 बचा, और यहाँ 4 इससे कैरी लेता 14 हो गया, 14 में से अगर 9 गया तो 5 हुआ, और यहाँ पर 1 बचा, ठीक है, तो 158। तो इसका जो 20वां टर्म है वो कितना है 158, ए ट्वेंटी इक्वल 158। तो ये हो गया आपका आंसर, ठीक है। आई होप आपको ये क्वेश्चन इजीली समझ में आ गया होगा, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, ठीक है। अब इसका मैं नेक्स्ट 18, अम, क्वेश्चन नंबर बताता हूँ। क्वेश्चन नंबर 18 है, इसमें कह रहा है the sum of fourth term and eighth term of an A P is 24। कह रहा है चौथा पद और आठवां पद का जो योग है वो 24 है। तो मैं लिख देता हूं यहाँ पर A four plus A eight equal twenty four, ठीक है। उसके बाद क्या कह रहा है, देखो यहां तक हमने पढ़ा 24, and the sum of the sixth term and tenth term is 44। और क्या हो जाएगा, sum of the sixth term, sum of the sixth term तो ए सिक्स और plus tenth term A ten equal कितना है 44। जैसा क्वेश्चन में था वैसा मैंने लिख दिया, ठीक है। कह रहा है जो the sum of fourth term and eighth term, जो चौथा पद और आठवां पद का जो सम है वो 24 है दिया हुआ है। और कह रहा है sum of the sixth and tenth term, तो सिक्स्थ और टेंथ टर्म का जो योग है मतलब, अ, सम है वो 44 है। तो find the first three terms of the AP, मतलब इसमें हमें तीन terms, three terms of the AP, मतलब ए का वैल्यू चाहिए, ए टू का वैल्यू चाहिए और, और ए थ्री का वैल्यू चाहिए, है ना। ये दोनों, ये तीनों चीजें हमें बस निकालना है इसमें। तो बहुत ही इजी सा क्वेश्चन है ये भी, मैंने आपको ऑलरेडी यहाँ इस तरह का क्वेश्चन बता रखा है। तो इसमें अभी क्या करना है, इसे बस फॉर्मूला पुट कर दो आप और दो इक्वेशन बन जाएगी। कैसे, देखो यहाँ पर ए फोर है तो आप इसे क्या लिखोगे, A plus three D plus A eight है, ए एट है तो A plus seven D equal कितना हो जाएगा 24 हो गया। सिमिलरली आप यहां भी लिख दो, ये आ जाएगा A plus five D plus ये आ जाएगा ए प्लस नाइन डी और इक्वल आ जाएगा 44 आ गया। अब इन दोनों इक्वेशन को आप सॉल्व कर लो, तो सॉल्व कैसे होगा, देखो यहाँ ए और ए, ये ए को और ए को ऐड करोगे तो ये आ जाएगा two A, two A plus यहाँ पर थ्री डी और सेवन डी कितना हो जाएगा टेन डी इक्वल आ गया 24 आ गया। और नेक्स्ट क्या हो जाएगा, देखो ए और ए तो यानी कि टू ए, टू ए आ गया और फाइव डी और नाइन डी कितना आ जाएगा फोर्टीन डी इक्वल आ गया फोर्टी फोर, ठीक है। अब देखो आप चाहे तो इसे और भी इजी कर सकते हो। कैसे? आप इसमें से टू कॉमन ले सकते हो, इसमें से भी टू कॉमन ले सकते हो, अगर आप और इजी करना चाह रहे हो तो, नहीं तो ये, ये भी सही है, आप ऐसे करके भी इसे सॉल्व कर सकते हो, नहीं तो आप कॉमन ले लो। तो मैं क्या करता हूँ, इसमें थोड़ा सा और इजी करने के लिए इसे कॉमन ले लेता हूँ। तो इस सब में से अगर मैं कॉमन ले लूंगा तो देखो इसमें से मैं टू कॉमन ले लेता हूँ मान लो, तो यहाँ पर ए प्लस फाइव डी बचा और इक्वल कितना बचा ट्वेंटी फोर। इसमें से भी मैं टू कॉमन ले लेता हूं तो ये ए प्लस सेवन डी और इक्वल टू ट्वेंटी टू। आपको समझ में कॉमन लेना आता होगा। कॉमन कब लिया जाता है, जब ये, जब ये दोनों टर्म में सेम होता है। देखो इसमें भी टू है और इसमें भी टू है, तो मैंने टू कॉमन ले लिया, और मैंने ये देख करके कॉमन लिया क्योंकि इधर ट्वेंटी फोर था तो ये टू से कैंसिल हो रहा है, है ना, टू से डिवाइड हो जाएगा, तो इसलिए मैंने इसमें से टू कॉमन ले लिया। अगर ये टू से कैंसिल नहीं होता तो फिर मैं नहीं लेता, क्योंकि कोई फायदा नहीं था फिर लेने से, ठीक है। सिमिलरली यहाँ भी देखा मैंने, इसमें भी टू है, इसमें भी टू है और इसमें फोर्टी फोर है, तो अगर मैं इन दोनों में से टू कॉमन ले लूँ तो ये फोर्टी फोर जो है ये कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पर फोर्टी ट्वेंटी टू नहीं, यहाँ पर फोर्टी फोर ही होगा। अभी ये तो कैंसिल हो गया, ट्वेंटी फोर आ जाए, फोर्टी फोर आ जाए, सॉरी ट्वेंटी टू आएगा, अभी फोर्टी फोर ही होगा, ठीक है। तो अब क्या होगा, अब यहाँ पर a plus five D, a plus five D equal कितना हो जाएगा, ये टू यहाँ से मैं हटा रहा हूँ तो ये इधर शिफ्ट होकर नीचे आ जाएगा, यानी कि ट्वेंटी फोर बाय टू आ जाएगा। सिमिलरली इसको भी मैं ए प्लस सेवन डी लिख देता हूँ, इक्वल टू ये आ जाएगा फोर्टी फोर बाय टू, ठीक है। अब ये दोनों को आप कैंसिल कर दो, टू वन जा टू और यहाँ पर ट्वेल्व आ जाएगा, टू वन जा टू और यहाँ पर ट्वेंटी टू आ जाएगा, ठीक है। तो मतलब हमारा इसमें अब दो इक्वेशन बन गया, कौन कौन सा, एक बन गया a plus five D equal to twelve, ठीक है, बहुत ही इजी सा था, ए प्लस और इसी ये इसे इक्वेशन वन हो गया और दूसरा ये हो जाएगा a plus seven D equal to twenty two, ये आ गया आपका दूसरा इक्वेशन, ठीक है। अब देखो आप इसमें इक्वेशन वन और इक्वेशन टू, देखो आप चाहते, चाहे, चाहते थे तो आप अगर यहाँ से भी आप इसे सॉल्व कर सकते थे। ये मैंने एक्स्ट्रा इसलिए करा क्योंकि ये मैंने कॉमन ले लिया तो थोड़ा सा इजी हो गया इसे सॉल्व करना है ना, तो अब इसे हम इजीली सॉल्व कर लेंगे बाय एलिमिनेशन मेथड से, ठीक है। तो अब देखो आप यहाँ पर ए है और यहाँ पर ए है, दोनों ए और ए तो कैंसिल हो जाएगा, मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है इसमें कुछ भी, ठीक है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, ये दोनों प्लस है, तो मैं अगर माइनस कर दूं तो एक का साइन चेंज हो जाएगा, तो दोनों कैंसिल हो जाएगा, आराम से एलिमिनेट हो जाएगा। तो मैं लिखूंगा फ्रॉम इक्वेशन वन माइनस टू, ठीक है, वी गेट, यहाँ पर इक्वेशन वन है आपका, इक्वेशन वन है a plus फाइव डी इक्वल ट्वेल्व है और इक्वेशन टू है A plus seven D equal twenty two. इसे क्या करो आप, कैंसिल करना पड़ेगा। तो अभी इसका साइन चेंज होगा, माइनस माइनस माइनस, ये और ये कैंसिल हो गया क्योंकि प्लस ए और माइनस ए कैंसिल हो गया। फाइव डी में से सेवन डी जाएगा तो माइनस टू डी बचेगा, इक्वल टू यहाँ पर माइनस टेन बचेगा। ट्वेल्व में से ट्वेंटी टू जाएगा तो माइनस टेन, तो ये माइनस माइनस कैंसिल हो गया। तो यहाँ से आपका जो डी हो गया वो आ गया टेन बाय टू, तो यहाँ से कैंसिल होके टू आ जाएगा, तो मतलब सॉरी फाइव आ जाएगा, टू फाइव जा टेन। तो यहाँ से डी का वैल्यू आपका फाइव आ गया, डी तो फाइव आ गया। अब आप क्या करोगे, इस डी के वैल्यू को पुट कर दो, चाहे इक्वेशन या वन में या टू में। तो put d equal five in equation first. तो इक्वेशन फर्स्ट क्या है, ए प्लस फाइव डी है ना, a plus five into D का वैल्यू फाइव मैं पुट कर देता हूं और इक्वल है ट्वेल्व है ना। ये रहा equation first, a plus five D, तो a plus five into five equal twelve. तो ये आ जाएगा a plus twenty five equal twelve. तो यहाँ से आपका ए का वैल्यू आ गया ट्वेल्व माइनस ट्वेंटी फाइव। तो ट्वेल्व में से अगर ट्वेंटी फाइव जाएगा तो ये आ गया माइनस थर्टीन, ठीक है। तो मतलब यहाँ से ए का वैल्यू तो माइनस थर्टीन, एक तो आ गया आपका, है ना। आपको क्या निकालना है, फर्स्ट थ्री टर्म्स करने हैं ना, फर्स्ट, हाँ फर्स्ट थ्री टर्म्स आपको निकालना है। तो एक टर्म तो आ गया आपको ए टू और ए थ्री, तो ए टू और ए थ्री बहुत ही ईजी सा है। कैसे, देखो यहाँ पर ए टू कैसे निकल जाएगा, A plus D, A plus D, तो ए का वैल्यू क्या है, अभी आपने निकाला था माइनस थर्टीन था, और प्लस डी का वैल्यू फाइव है, ये कितना आ जाएगा, ये माइनस में आंसर आएगा क्योंकि माइनस वाला बड़ा है, तो माइनस एट आ जाएगा, ठीक है। सिमिलरली अब ए थ्री आ जाएगा, तो ए थ्री क्या आ जाएगा, ए प्लस टू डी है ना। तो ए का वैल्यू माइनस थर्टीन है और प्लस टू इंटू डी का वैल्यू फाइव है, तो इक्वल टू कितना आ गया माइनस थर्टीन और प्लस टेन, तो इक्वल टू आ गया माइनस थ्री क्योंकि थ्री का वैल्यू है। तो आपका जो है देखो ए वन का वैल्यू आ गया माइनस थर्टीन, ए टू का वैल्यू आ गया माइनस एट, ठीक है, और ए थ्री का वैल्यू आ गया माइनस थ्री। तो फर्स्ट थ्री टर्म्स आपको निकालने थे, ये आ गया आपका आंसर। तो बहुत ही इजी था, ठीक है। आई होप आपको ये दोनों क्वेश्चन समझ में आया होगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ।